Hi everyone and you welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार और चटपटी सी चाट की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि है फेमस ragda patties. इसमें मटर होती है पीली वाली, साथ में होता है आलू की एक बढ़िया सी टिक्की। तो बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल होती है, साथ ही साथ टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। तो बिना किसी देरी के इसकी रेसिपी को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पीली मटर है ये, और इसको मैंने रात में भिगो करके रख दिया था, तो करीब छः से सात घंटे तक ये भीग चुकी है और अच्छे से फूल गई है। अब इसका ये वाला पानी निकाल देंगे और एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ में इसमें डालेंगे एक से डेढ़ गिलास जितना पानी, या फिर जो पानी है वो आपके मटर के लेवल से आधा इंच बस ऊपर होना चाहिए। साथ में डाल देंगे थोड़ा सा salt as per the taste और वन फोर्थ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर। साथ में जाएगा एक चुटकी जितना हींग, ये काफ़ी तेज़ वाली हींग है इसलिए मैंने बहुत कम डाली है। और लिड बंद करके मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच सीटी आने तक हमें इसको अच्छे से उबाल लेना है। नेक्स्ट मैंने लिए हैं छः मीडियम साइज़ के उबले आलू, मैश कर लिया है। उसमें डालेंगे some salt as per the taste, three fourth teaspoon जितना जीरा, वन फोर्थ टी स्पून जितना रेड मिर्ची पाउडर, और ये काफ़ी तीखी वाली है। साथ में जाएगा आधा टीस्पून जितना आमचूर पाउडर, और साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसको घिस करके मैंने डाला, यानी कि ग्रेट करके। थोड़ा सा जाएगा यहाँ पर हरा धनिया। और अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये वाली जो आलू पैटी बनती है इसमें बहुत ज़्यादा स्पाइसेस नहीं पड़ते हैं, बहुत सिंपल सी पैटी रहती है ये। तो बस इसी तरीके से इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और एक बार जब ये सारा मिक्स रेडी हो जाएगा तो फिर हमें इससे पैटी यानी कि टिक्कियाँ बना लेनी है। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथ में इस तरीके से राउंड करते हुए इसको शेप दे देंगे एक पैटी का या फिर एक टिक्की का। तो बस इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। एजेस को आप चाहे तो इस तरीके से घुमाते हुए थोड़ा सा स्मूथ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से टिक्की हमारी बन करके रेडी है। तो अब चलिए हम इन्हें सेक लेते हैं। इसके लिए मैंने हैवी बॉटम का पैन लिया हुआ है ताकि टिक्कियाँ अच्छी सिके, और इसको मैंने रखा है मीडियम फ्लेम पर। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। यहाँ पर हम इसको शैलो फ्राई कर रहे हैं, डीप फ्राई नहीं करेंगे। तो आ, आप चाहें ऑयल की जगह आप देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। और फिर उसके बाद एक बार में जितनी आए आप उतनी इसमें अरेंज कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट स्टेप है, इसको बहुत ज़्यादा हमें पलटना नहीं है, तीन दो से तीन बार पलटने में ये अच्छे से सिक जाती हैं। तो पहले स्टार्टिंग में आप तीन से चार मिनट का टाइम दीजिएगा। जब इस तरीके से रेड हो जाएगी एक तरफ से, तब आप इसको दूसरी तरफ पलटिएगा। सेम दूसरी साइड भी इसको तीन से चार मिनट का टाइम दीजिएगा और फिर इसको आप दूसरी साइड पर पलटिएगा। अब यहाँ पर हम इसको वापस से दूसरी तरफ पलट लेते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो इसका दूसरी तरफ से भी कलर है वो काफ़ी अच्छा आ गया है।
और मीडियम फ्लेम पर हम इसीलिए कुक कर रहे थे ताकि टिक्की जो है वो इसी तरीके से लाल सिके, ऐसा ना हो कि कहीं से ज़्यादा जल गई है या फिर कम आंच पे क्या करेंगे ये ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगी, तो इसलिए फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा। तो यहाँ पर टिक्कियाँ हमारी रेडी हैं और अब चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो प्लेट की बेस में आपको पहले थोड़ा सा मटर अरेंज करना है और मटर देखिए हमारी काफ़ी अच्छे से गल गई है, तो इसको मैंने अरेंज कर लिया है। और अब इसके ऊपर हम रख लेंगे हमारा पैटी, यानी कि जो आलू की टिक्की हमने बनाया हुआ है। तो रगड़ा पेटीस को क्यों बोलते हैं, रगड़ा जो मटर होती है ना उसको बोलते हैं और पैटी ये जो आलू की टिक्की होती है उसको बोलते हैं। उसके ऊपर से एकदम तीखी वाली बढ़िया हरी धनिया की चटनी डालेंगे और साथ में डाल देंगे ये मीठी सौंठ वाली चटनी जो होती है गुड़ और इमली की, ये हम इसके ऊपर डाल देंगे। या फिर आप चाहें तो सिर्फ इमली वाली भी चटनी इसमें डाल सकते हैं। इसमें दही नहीं जाता है बट ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसका यूज़ कर भी सकते हैं। और साथ में यहाँ पर थोड़े डालेंगे प्याज गार्निशिंग के लिए। साथ में डाल देंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, आप चाहें तो हरी मिर्च की जगह लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और बहुत असेंशियल है, इसमें हम डालेंगे ये हरी धनिया बहुत सारी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़े से अदरक की जूलियंस इस तरीके से मैंने काट लिए हैं, इसको भी अरेंज कर देंगे। और उसके ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। तो यहाँ पर जो हमारी रगड़ा पैटी है ये बन कर के रेडी है और दिखने में जितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है ना, खाने में भी उतनी ही ज़्यादा अमेजिंग है, काफ़ी फ्लेवरफुल है। और जब खाने के बाद आ ही गई तो चलिए हम इसको टेस्ट भी करके देख लेते हैं। तो जो टिक्की है वो ऊपर से काफ़ी ज़्यादा क्रंची है और अंदर से ये काफ़ी सॉफ्ट है, क्योंकि जो मटर होती है वो वैसी काफ़ी सॉफ्ट सी रहती है उबलने के बाद से। तो इसको इसी तरीके से मिक्स करके खाया जाता है मटर के साथ और काफ़ी चटपटा सा और बढ़िया इसका टेस्ट आता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। काफ़ी ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है इसको बनाने का, लेकिन टेस्ट इसका मज़ेदार है। तो ट्राई ज़रूर से कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे बताना मत भूलिएगा कि कैसी बनी है। Till then stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.